नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं, उसके लिए प्रयासरत हैं। शिक्षा विभाग भी प्रयासरत है। bpsc के माध्यम से शिक्षकों की बहाली होगी और इसके लिए bpsc जो है वो तैयारी कर रही है। लगभग अंतिम चरण में bpsc है, लेकिन इसी बीच अध्यापक नियमावली 2023 को रद्द करवाने टीईटी शिक्षक संघ ने हाई कोर्ट में दायर की याचिका। आज की ये न्यूज है, बड़ी न्यूज है, पटना हाईकोर्ट से ये न्यूज आ रही है। टीईटी शिक्षक संघ की ओर से अध्यापक नियमावली 2023 को रद्द करते हुए शिक्षा के अधिकार कानून के तहत शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण दो लाख टीईटी शिक्षकों को ज्वाइनिंग डेट से राज्य कर्मी का दर्जा देने हेतु हाई कोर्ट में याचिका दायर कर दी गई है। टीईटी शिक्षक संघ की ओर से प्रदेश अध्यक्ष अमित विक्रम, औरंगाबाद से चंद्रशेखर वर्मा, किशनगंज से जो भी साथी हैं वो आप सभी के सामने में है। टीईटी शिक्षकों को ज्वाइनिंग डेट से राज्य कर्मी का दर्जा देने हेतु दायर याचिका में याचिकाकर्ता बने हैं। याचिका की सुनवाई गर्मी छुट्टी के तत्काल बाद की संभव है, क्योंकि आज से 18 जून तक हाई कोर्ट में गर्मी छुट्टी हो गई है। तब तक हम सभी आवेदन करेंगे। टीईटी शिक्षक संघ की मांग क्या है, ये मैं आप सभी के बीच में रखना चाहूंगा। दर्ज की गई आपत्तियों के आलोक में ने अध्यापक ने नियमावली तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाए जब तक सुनवाई पूरी नहीं हो जाती है। इसके तहत कोई अधिसूचना या एडवर्टाइजमेंट नहीं निकाला जाए। टीईटी शिक्षक संघ शिक्षा के अधिकार कानून के तहत तरीकों के मानकों के आधार पर बनाए गए बिहार राज्य पंचायती राज नगर निकाय संस्था शिक्षक नियोजन 2012 के तहत नियुक्त शिक्षकों का प्रतिनिधित्व करता है और उक्त संगठन से जुड़े हुए शिक्षक नियोजन के समय से ही शिक्षा के अधिकार कानून में वर्णित सभी मानदंडों को पूरा करते हैं। उस वक्त गलत तरीके से इन्हें राज्य कर्मी के तौर पर बहाल करने के बजाय पंचायती राज एवं नगर निकाय संस्थाओं के तहत बहाल कर दिया गया था। अब जबकि सरकार राज्य कर्मियों के तौर पर ही सहमति मतलब समाहित करने के लिए नियमावली का निर्धारण कर रही है, तो 2012 नियमावली के तहत एवं शिक्षा के अधिकार कानून का पालन करने वाले सभी शिक्षकों को ज्वाइनिंग डेट से ही राज्य कर्मी का दर्जा देते हुए सभी प्रकार के लाभ दिए जाएं, ऐसा ये कह रहे हैं। संवैधानिक प्रावधानों का उल्लंघन है नई नियमावली, ये कहना है। और क्या होगा आगे ये तो समय ही बताएगा, लेकिन हाई कोर्ट में जो है वो केस कर दिया गया है नियमावली रद्द करने के लिए, और इस प्रकार से कई प्रकार का केस जो है वो किया गया है शिक्षक बहाली 2023 के ऊपर में, क्योंकि bpsc के माध्यम से ये बहाली की प्रक्रिया पूरी होगी और बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक और शिक्षक अभ्यर्थी भी नाराज चल रहे हैं। कुछ अभ्यर्थी खुश हैं तो कुछ से नहीं होगा, सभी को खुश करना होगा सरकार को। और नियमावली पर जो केस किया जा रहा है, इसमें क्या होगा नहीं होगा ये तो समय ही बताएगा, लेकिन केस कर दिया गया है। आप सभी लगातार जो हैं बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं, इसके लिए प्रयास कर रहे हैं। सरकार भी बहाली की प्रक्रिया आगे बढ़ा रही है, लेकिन इसी बीच केस किया गया है, सुप्रीम कोर्ट में भी केस किया गया है। अब क्या होगा नहीं होगा ये तो समय ही बताएगा, लेकिन हम सभी जो अपनी अपनी काम कर रहे हैं, जैसे तो कोई तैयारी कर रहा है तो अपना तैयारी करें, कोई हमारे साथी शिक्षक बन चुके हैं तो बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दें, यही मैं आप सभी से कहूँगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।
सब्सक्राइब कीजिए all TET taiyari को, दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारा वीडियो आपको सबसे पहले मिले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी उसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री।